हेलो दोस्तों, be wise and wealthy channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों MARKET में आज हमको देखिए गिरावट देखने को मिल रही है। निफ्टी की बात करें तो देखिए निफ्टी में 50 पॉइंट्स की गिरावट है, 0.31% के आसपास की गिरावट है। वहीं अगर सेंसेक्स की बात भी करें तो सेंसेक्स में भी 250-300 पॉइंट्स की गिरावट यहाँ पर हमको देखने को मिल रही है। तो ये जो गिरावट है दोस्तों ये एक नॉर्मल वोलेटिलिटी है, इसको आप एक एज यूजुअल जो है गिरावट कंसिडर कर सकते हैं, जैसा कि हमको नॉर्मल एज यूजुअल डेज में देखने को मिलती है। लेकिन क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर ये आता है कि देखिए निफ्टी में जो है, सेंसेक्स में जो है नॉर्मल गिरावट है, लेकिन हमारे portfolio में अगर हम देखें तो भैया यहाँ पर हमको ढाई तीन परसेंट, साढ़े तीन परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। तो इसके पीछे क्या कारण है, क्या है दोस्तों यहाँ पर रीजन जिसकी वजह से हमारे portfolio में हमको ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रही है, ये मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ डिटेल में। एक तो हो गया दोस्तों ये पॉइंट जो हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। दूसरा पॉइंट यहाँ पर ये है दोस्तों, क्यों हमको एंटायर MARKET में अच्छी खासी करेक्शन देखने को मिल सकती है। जी हाँ दोस्तों, मैं निफ्टी की बात कर रहा हूँ, मैं सेंसेक्स की बात कर रहा हूँ, क्यों हमको यहाँ पर गिरावट देखने को मिल सकती है। मैं आपको हिस्टोरिकल रेफरेंस यहाँ पर देना चाहूँगा कि हो सकता है दोस्तों जैसा पास्ट में हुआ वापस यहाँ पर हो सकता है, उसके पीछे क्या रीज़न है, क्या लॉजिक है, वो बात भी आपके साथ मैं यहाँ पर शेयर करूँगा, ताकि दोस्तों आप यहाँ पर एक जो है इन्फॉर्म्ड रहें और उसके बेसिस पे एक वेल इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले पाएँ। तो एज ए निवेशक दोस्तों आपकी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए आज के टाइम में इस MARKET कंडीशंस में, इस वीडियो में सारी मैं आपके साथ यहाँ पर सारा जो है स्ट्रेटेजी डिस्कस करने वाला हूँ और आपको दोस्तों बहुत हेल्प मिलने वाली है इस वीडियो के बाद। तो वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों बिना स्किप करें, ताकि दोस्तों आपसे कुछ भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट अपडेट्स, यहाँ पर जानकारी आपसे मिस ना हो और आपको यहाँ पर एक रेफरेंस मिल पाए। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा वीडियो को, चैनल को दोस्तों ज़रूर subscribe कर लीजिए इसी तरह के बेहतरीन एंड इन्फॉर्मेटिव कॉन्टेंट के लिए। तो चलिए सबसे पहले हम चलते हैं दोस्तों निफ्टी के इंडेक्स पे और देखते हैं यहाँ पर हो क्या रहा है। तो देखिए दोस्तों निफ्टी का जो इंडेक्स है नॉर्मल बिहेव कर रहा है, एक अच्छी खासी रनअप थी, उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पर आप देखेंगे तो रिलैक्स करता हुआ नजर आ रहा है, मतलब कि कंसोलिडेट हो रहा है। तो एक नॉर्मल यहाँ पर आप कह सकते हैं कि जो है मूवमेंट हो रहा है प्राइस में, निफ्टी की बात करें, इंडेक्स की बात करें या सेंसेक्स की बात करें। लेकिन अब दोस्तों रीजन पे चलते हैं क्यों हमारे portfolio में ज़्यादा गिरावट है। तो जी हाँ दोस्तों, ये है इंडेक्स MIDCAP इंडेक्स। तो MIDCAP इंडेक्स की बात करें तो देख सकते हैं आप दोस्तों MIDCAP इंडेक्स में एक ज़बरदस्त गिरावट हमको देखने को मिल रही है। तो जितने भी दोस्तों MIDCAP stocks आपके portfolio में होंगे उनकी वजह से दोस्तों आपको यहाँ पर अपने portfolio में प्रेशर देखने को मिल रहा है। तो ये होगी MIDCAP की बात। Similar case with the small cap index. तो SMALLCAP इंडेक्स में भी देखिए दोस्तों गजब की हमको गिरावट यहाँ पर भी देखने को मिल रही है। तो हमारे portfolio में दोस्तों हमको ज़्यादातर SMALLCAP और MIDCAP stocks ही देखने को मिलते हैं, इसलिए दोस्तों हमारे portfolio में यहाँ पर ज़्यादा गिरावट है। तो अब क्वेश्चन है कि क्यों SMALLCAP और MIDCAPs में हमको गिरावट देखने को मिल रही है, तो इसके पीछे का रीजन दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा। तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर बीएसई ने एक नया सर्कुलर निकाला है, नया नोटिस निकाला है, जिसके तहत दोस्तों यहाँ पर एक नया सर्विलेंस मेजर इसको आप कह सकते हैं यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया है सेबी ने और यहाँ पर एक्सचेंज ने, बीएसई ने। तो उसके तहत दोस्तों यहाँ पर जितनी भी प्राइस मूवमेंट होंगी, जहाँ पर अनयूजुअल प्राइस मूवमेंट हो रहा है, उनको दोस्तों कैप कर दिया गया है।
on a weekly, monthly and quarterly basis. तो जी हाँ दोस्तों, अगर आपको पता है, देखिए पिछले कई टाइम से हमने कितना ज़्यादा मतलब stocks को सर्किट्स में लगते हुए देखने को मिला है, गजब की रैली देखने को मिली है और ज़्यादातर ये जो है स्मॉल, स्मॉल कैप और MIDCAP में ही हमको देखने को मिला है। तो यहाँ पर नए सर्कुलर के अकॉर्डिंग दोस्तों यहाँ पर अब प्राइस मूवमेंट को कैप कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, बात करें देखिए अगर पिछले छः महीने में सिक्स टाइम से कोई ज़्यादा यहाँ पर प्राइस मूवमेंट हुई है किसी स्टॉक में, एक, एक, एक साल में बारह टाइम से ज़्यादा, दो साल में बीस, बीस टाइम से ज़्यादा, ती, तीन साल में थर्टी टाइम से ज़्यादा मूवमेंट हुई है, तो उनके लिए यहाँ पर, अ, जो है दोस्तों कैपिंग कर दी गई है। तो अगर प्राइस अगर देखें तो अगर जो सर्किट लिमिट है बीस परसेंट की है तो वीकली जो है वो वन पॉइंट सिक्स टाइम्स ही यहाँ पर, अ, जो है मूवमेंट कर सकते हैं, मतलब अपने डेली प्राइस बैंड के बाद मैं उस हिसाब से बात कर रहा हूँ। लोअर जो है पॉइंट सिक्स टाइम्स ही यहाँ पर मूवमेंट कर सकते हैं। मंथली पे two X, upper lower point five, quarterly पे three X, lower point three X times. अगर दस परसेंट की सर्किट लिमिट है तो ये आप देख सकते हैं। ये सर्कुलर दोस्तों बीएसई का, अगर आप इसको डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो जरूर पढ़ सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कैपिंग कर दी गई है बेसिकली। तो इस कैपिंग की वजह से दोस्तों थोड़ा सा MARKET ने यहाँ पर एक नेगेटिव तरीके से इसको लिया है और MARKET में दोस्तों एक न्यूज़ ही रिक्वायरमेंट होती है, एक ऐसे किसी सर्कुलर की आप कह सकते हैं किसी सर्विलेंस की यहाँ पर एक, बस एक, अ, चिंगारी आनी चाहिए और MARKET दोस्तों यहाँ पर उसको वैसे ही रिएक्ट करता है। और MARKET में देखिए स्मॉल कैप और MIDCAP पिछले आपको दो, दो दिनों से अच्छा खासा एक हैवी सेल ऑफ यहाँ पर आते हुए देखने को मिल रहा है। तो यही है रीज़न दोस्तों जिसकी वजह से हमारे portfolio में करेक्शन देखने को मिल रहा है। अगर आप इस सर्कुलर को डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो बीएसई पे आपको ये मिल जाएगा। ये तो हो गई दोस्तों पहला कंसर्न जिसकी वजह से हमारे portfolio में हमको गिरावट देखने को मिल रही है। अब बात करते हैं दोस्तों मेजर कारण जिसकी वजह से पूरे इंडेक्स में, पूरे MARKET में हमको गिरावट देखने को मिल सकती है, पॉसिबिलिटी है, उसके पीछे क्या रीजन है, चलिए बात करते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको कहना चाहूँगा फेड ऑफिशियल से tapering is near advancing discussion on rate hike. तो यहाँ पर दोस्तों टेपरिंग के रिगार्डिंग, मतलब जो बॉन्ड परचेस टेपरिंग है उसके रिगार्डिंग दोस्तों जो क्वांटिटेटिव, क्वांटिटेटिव ईजिंग चल रही थी MARKET में, इकोनॉमी में जो सरप्लस मनी यहाँ पर डिप्लॉय किया जा रहा था, उसको दोस्तों यहाँ पर लगाम लगती हुई हमको देखने को मिल सकती है। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, ये लेटेस्ट अपडेट है दोस्तों की, जैसा आप देख पा रहे हैं Morgan Stanley expects US Fed to start tapering by December and US treasury yields extend rising run on Fed taper top talk. तो ये टेपरिंग होती क्या है दोस्तों, इसको हम समझेंगे थोड़ी देर में। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों दो हज़ार तेरह में भी ये हुआ था, ठीक है। दो हज़ार तेरह में भी जब आपको पता है दो हज़ार आठ में जब, अ, लेमन ब्रदर क्राइसिस आया था, जो हाउसिंग, अ, फाइनेंस, जो हाउसिंग फाइनेंस का जो क्राइसिस आया था, उसकी वजह से MARKET में एक लिक्विडिटी यहाँ पर प्रोवाइड कराई गई, एक को, एक, जो है, अ, जो है मॉनेटरी सरप्लस यहाँ पर प्रोवाइड करा गया MARKET में, जिसकी वजह से हमको दो हज़ार नौ के बाद से एक अच्छी खासी तेजी देखने को मिली, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर हुआ क्या था। देखिए दो हज़ार तेरह में भी दोस्तों MARKET में सेल ऑफ आया था, ठीक है, because of US taper tantrum यहाँ पर उस समय अनाउंस किया गया था। जो यूएस टेन ईयर जो ट्रेजरी यील्ड है, जिसको जी सेक यील्ड भी आप कहते हैं, वो करीब one point six zero percent से बढ़ के थ्री परसेंट हो चुकी थी दो हज़ार तेरह में। मतलब आप समझ सकते हैं दोस्तों, मतलब डबल, ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं कि डबल हो सक, हो गई थी यहाँ पर ट्रेजरी यील्ड। तो इसकी वजह से दोस्तों एक MARKET में हमको यहाँ पर सेल ऑफ देखने को मिला। उसी दौरान दोस्तों जब यहाँ पर तीन परसेंट, अ, जब ये यील्ड हुई थी, यहाँ पर टेपरिंग अनाउंस की गई थी और इसकी वजह से एक इमर्जिंग मार्केट्स में हैवी सेल ऑफ विड्रॉल हमको देखने को मिला गया, मिला था। और इसी की वजह से दोस्तों 2013 में MARKET हमको करेक्ट होता हुआ देखने को मिला था। होती क्या है टेपरिंग, आपको ये समझाना चाहूँगा थोड़ा सा जिसको नहीं पता। देखिए बेसिकली अभी आपको पता है दोस्तों MARKET में लिक्विडिटी सरप्लस है, MARKET में जो है यहाँ पर मनी सप्लाई बहुत तेज़ी से आई है। फेड ने यहाँ पर सर जो है इकोनॉमिक रिलीफ प्रोवाइड कराने के लिए काफ़ी ज़्यादा नोट प्रिंटिंग की, तो उसकी वजह से काफ़ी हैवी लिक्विडिटी है। और यहाँ पर उसकी वजह से हुआ क्या, लिक्विडिटी की वजह से MARKET में हमको एक तेज़ी देखने को मिली, क्योंकि लिक्विडिटी अच्छी खासी आ गई, MARKET में हमको तेज़ी देखने को मिली। और उसकी वजह से क्या हुआ, उसकी वजह से दोस्तों आपको देखिए कि इन्होंने क्या किया कि बॉन्ड यूएस फेड ने क्या किया कि MARKET में लिक्विडिटी लाने के लिए काफ़ी सारे आप कह सकते हैं कि जो बॉन्ड परचेज है उसको किया, काफ़ी बॉन्ड्स यहाँ पर परचेज किए गए, काफ़ी सिक्योरिटीज़ यहाँ पर MARKET से उठाई गई। तो उसकी वजह से क्या हुआ, डिमांड बढ़ गई बॉन्ड्स की। तो बॉन्ड्स की जब डिमांड बढ़ती है तो प्राइस हाइक होता है दोस्तों। प्राइस हाइक होता है तो क्या होता है, यील्ड में डिक्रीज आता है और ये वाइस वर्सा काम करता है, मतलब आप कह सकते हैं कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो जब भी प्राइस में इंक्रीज होगा, बॉन्ड यील्ड्स में डिक्रीज होगा। अब यहाँ पर दोस्तों अगर टेपरिंग करते हैं, टेपरिंग रिलेटेड यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन मतलब कुछ भी अनाउंसमेंट होता है कि मतलब अब क्योंकि इकोनॉमी अब पटरी पे आ रही है तो भैया वापस अब क्या करेंगे, बॉन्ड यील्ड्स को पर खरीदना, परचेस करना, MARKET में सिक्योरिटीज़ को खरीदना यूएस जो फेड है वो कम करेगा। तो अब यहाँ पर क्या होगा, बॉन्ड्स की जो है आप कह सकते हैं कि बॉन्ड्स में सप्लाई कम होगी, मतलब कि यहाँ पर डिमांड कम हो जाएगी, ठीक है। बॉन्ड्स की डिमांड कम होगी तो डिमांड कम होगी तो यहाँ पर प्राइस गिरेगा दोस्तों, प्राइस गिरेगा तो यहाँ पर यील्ड बढ़ेगी। तो यील्ड बढ़ती है तो दोस्तों, दोस्तों आपको पता है क्या होता है, जितने भी फॉरेन निवेशक होते हैं जो इमर्जिंग मार्केट्स में पैसा लगा रहे हैं, क्योंकि देखिए पैसा जब, जब यील्ड कम होती है तो वो इमर्जिंग मार्केट्स की तरफ बढ़ते हैं, और जब यील्ड बढ़ जाती है तो उनको एक सेफर ऑप्शन मिलता है, तो वो अपना इमर्जिंग मार्केट्स में पैसा निकाल के वापस से मार्केट्स में जो है बॉन्ड मार्केट्स में लगाना चालू कर देते हैं, जो भी यूएस के हैं। तो इससे क्या होता है कि एक सेल ऑफ देखने को मिलता है इमर्जिंग मार्केट्स में। और यही रीज़न है दोस्तों आपको 2013 में भी ये चीज़ हुई थी। 2013 में भी इकोनॉमी जो है अच्छी खासी पटरी पे आ चुकी थी, तो वापस से एक बार अनाउंसमेंट हुआ 2013 में और मार्केट्स में हमको इमर्जिंग मार्केट्स में एक हैवी सेल ऑफ देखने को मिला। अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ एफआईएस का डेटा, तो देखिए एफआईएस ने दोस्तों अगस्त में, सॉरी ये अगस्त का है, मैं आपको पूरा यहाँ पर पिछले तीन चार महीनों का दिखाता हूँ। देखिए अप्रैल में heavy sell off by F मई में हैवी सेल ऑफ, जून में हैवी सेल ऑफ, जुलाई में हैवी सेल ऑफ। अगर अगस्त की बात करें मंथ टिल डेट की, तो आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर पॉजिटिव में देखने को मिलेगा। लेकिन मंथ एंड पे ये क्या डेटा निकल के सामने आता है वो काफ़ी ज़्यादा हमको जो है इंटरेस्टिंग डेटा होगा। और उसी यहाँ पर दोस्तों जितना यहाँ पर सेल ऑफ कर रहे थे एफ आई एस, उतना ही ज़्यादा यहाँ पर आप देखें तो डी आई एस यहाँ पर बाय कर रहे थे, तो MARKET में एक यहाँ पर स्टेबिलिटी बनी हुई थी। लेकिन आप मान के चलिए दोस्तों अगर अच्छी खासी सेल ऑफ आती है, अगर इससे भी ज़्यादा हैवी सेल ऑफ आता है तो डी आई एस भी अगर नहीं खरीदते हैं MARKET में, यहाँ पर परचेसिंग नहीं करते, तो हमको MARKET में एक हैवी सेल ऑफ आता हुआ देखने को मिल सकता है। पूरी पॉसिबिलिटी है यहाँ पर, मैं आपको कहना चाहूँगा। अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ, देखिए मैक्सिमम चार्ट पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा।
देखिए यहाँ पर दोस्तों 2000, ये है 2013, देखिए ये है 2013, नहीं सॉरी ये है, हाँ देखिए ये 2013 और 2013 के बाद क्या हुआ, देखिए करीब 11% की हमको MARKET में गिरावट देखने को मिली। और ये जो टेपर टेंट्रम ज़रूर आपने नाम सुना होगा दोस्तों, इसी की वजह से गिरावट देखने को मिली थी। वहाँ पर यील्ड जो है वापस इंक्रीज हो गई थी, तो हैवी सेल ऑफ देखने को मिला। जितने भी फॉरेन निवेशक थे उन्होंने डेट MARKET से भी और इक्विटी MARKET से भी पैसा निकाला और पैसा निकाल के वापस अपने बॉन्ड, अ, जो है, अ, यूएस बॉन्ड्स में पैसा वापस लगाना चालू कर दिया, क्योंकि वो एक सिक्योर्ड ऑप्शन होता है, डेफिनेटली आपको पता होगा। तो वापस सिचुएशन यही अराइज होती हुई नजर आ रही है, जैसे कि आप यहाँ पर न्यूज़ में भी देख सकते हैं। अगर यहाँ पर दोस्तों ये अनाउंसमेंट होता है तो कहीं ना कहीं एक हैवी सेल ऑफ हमको देखने को मिल सकता है। तो अगर यहाँ पर अनाउंसमेंट हुआ तो बॉन्ड यहाँ से परचेज करना कम करेगी, एक क्वांटिटेटिव, क्वांटिटेटिव ईजिंग यहाँ पर होती हुई जो होती हुई हमको देखने को मिल रही थी वो थोड़ा सा नॉर्मल होती हुई देखने को मिलेगी। जो फेड है वो बॉन्ड्स कम परचेज करना चालू करेगी, सिक्योरिटीज़ कम परचेज करना चालू होगी, जिसकी, जिसकी वजह से डिमांड कम होगी, डिमांड कम होगी तो प्राइस घटेगा, प्राइस घटेगा तो यील्ड बढ़ेगी, यील्ड बढ़ेगी तो विड्रॉल होगा इमर्जिंग मार्केट्स में फॉरेन निवेशकों के द्वारा, और विड्रॉल होगा तो डेफिनेटली दोस्तों आपको यहाँ पर एक वापस से गिरावट देखने को मिल सकती है। हालाँकि देखिए हमारी जो मंत्रालय है, जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है, जो निर्मला सीतारमन जी है, उन्होंने कहा है कि अब की बार 2013 जैसा सीन यहाँ पर नहीं होगा, क्योंकि हम ऑलरेडी यहाँ पर कई जो है, अ, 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 जो है प्लान्स ऑलरेडी ले चुके हैं, ऑलरेडी यहाँ पर सेटअप कर चुके हैं, सारी चीज़ें इन, इन लाइन हैं। तो अब की बार 2013 जैसा सीन नहीं होगा, उसकी वजह से थोड़ा सा यहाँ पर आश्वासन है। लेकिन अगर होता है तो MARKET में हमको करेक्शन देखने को मिल सकता है। तो जी हाँ दोस्तों, अगर मैंने आपको यहाँ पर जैसा दिखाया 2013 में भी हुआ था, आप देख सकते हैं यहाँ पर तो गिरावट देखने को मिली थी। लेकिन अब क्वेश्चन यह है कि क्या हमको यहाँ पर बेच देना चाहिए, माल सारा बेच के निकल जाना चाहिए? तो फिर कहना चाहूँगा दोस्तों ये बहुत बड़ी गलती होगी, क्योंकि जो इकोनॉमी है इंडियन इकोनॉमी वो दोस्तों काफ़ी ग्रोइंग है, फंडामेंटल्स इंडियन इकोनॉमी काफ़ी इमर्जिंग, काफ़ी, अ, रोबस्ट हैं, इमर्जिंग नेशन है हमारा। पैसा तो दोस्तों यहाँ पर लगने ही वाला है, आप कुछ भी मान के चलिए, लॉन्ग टर्म में आपको यहाँ पर ग्रोथ ही देखने को मिलेगी। और आप अगर देखिए 2013 के बाद क्या हुआ, 2013 के बाद दोस्तों फिर से देखिए MARKET अपने ऑल टाइम हाई पे है। फिर से एक बार आपको पता है 2015 में देखिए फिर से एक बार यहाँ पर ये इश्यूज हुए, 2020 में कोरोना वाला इश्यूज हुए, MARKET ऑल टाइम हाई पे है। तो ये इश्यूज आते रहेंगे दोस्तों MARKET में, ये टेपर टेंट्रम, ये लेमन क्राइसिस, कोविड, डीमोनेटाइजेशन, ये दोस्तों MARKET में आपको आते रहेंगे। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म निवेशक हैं तो आपको दोस्तों घबराना नहीं चाहिए। Small cap mid cap index में ज़रूर यहाँ पर हमको सेल ऑफ देखने को मिल रहा है, लेकिन अगर आपके पास क्वालिटी MIDCAP है, क्वालिटी SMALLCAP है, मोट कंपनीज हैं आपके पास, एक फंडामेंटल्स अच्छी वाली कंपनीज हैं, मैनेजमेंट अच्छा है, जिन जो ऑलरेडी ऐसे क्राइसिस को ऑलरेडी झेल के आ चुके हैं 2008 में, 15 में, 13 में, और आज भी वो अपने ऑल टाइम हाई पे टिके हुए हैं, तो उन कंपनीज के साथ आप बने रहिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है दोस्तों। ये टेपर टेंट्रम होगा तब भी मैं कहूँगा, अगर मुझे तो लगता है दोस्तों होना चाहिए, MARKET में अभी ओवर वैल्यूएशन चल रही है काइंड ऑफ, अगर ये होता है तो MARKET में एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी।
लॉन्ग टर्म में निवेश करने की। वहाँ पर दोस्तों आपके पास ऐसे अच्छे अच्छे stocks अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगी उनको खरीदने की। लॉन्ग टर्म में दोस्तों डेफिनेटली आपके लिए काफ़ी बेनिफिट होंगे। MARKET में अगर आप देखें शुरू से लेकर एंड तक दोस्तों आपको कहीं ना इतनी वॉलेटिलिटी देखने को मिलेगी, कुछ ना कुछ क्राइसिस, कुछ ना कुछ नाटक आपको हमेशा देखने को मिलेंगे। लेकिन जब आप बात करेंगे लॉन्ग टर्म की तो MARKET आपको ऊपर ही जाता हुआ देखने को मिलेगा। तो अगर आप अभी निकल जाएंगे तो फिर दोस्तों हो सकता है आप एंट्री ना कर पाएँ या फिर एंट्री करने की आप में हिम्मत ना हो। तो इसलिए क्या कीजिए, क्वालिटी stocks के साथ बने रहिए। कचरा तो दोस्तों देखिए, कचरा तो आपको हमेशा ही कभी भी नहीं रखने हैं, चाहे बुल MARKET हो चाहे बियर ट्रेंड हो, कचरा तो आपको हमेशा दूर रखना है अपने portfolio से। अच्छे stocks रखिए और नज़र रखिए MARKET में करेक्शन हो रहा है तो किन stocks पर आपकी नज़र रहनी चाहिए। तो आज अगर मैं बताऊं तो एच डी एफ सी लाइफ मुझे अच्छा लग रहा है MARKET में, H D F C A M C अच्छा लग रहा है, आई ई एक्स अच्छा लग रहा है और पॉलीमेडिक्योर अच्छा लग रहा है, और भी कई stocks हैं जिनको मैं देख रहा था अभी, जो आपके portfolio में आपको झांक के देखना है कौन से portfolio में आपके stocks हैं जो करेक्ट हो चुके हैं, जहां पर अपॉर्चुनिटी आ रही है। थोड़ा थोड़े stocks उठाते रहिए, एक एक stocks, दो दो stocks, तीन तीन stocks एक्यूमुलेट करते जाइए लॉन्ग टर्म के लिए, तो आपको दोस्तों यहाँ पर लॉन्ग टर्म में काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। तो ये दो रीजन है दोस्तों, एक स्मॉल कैप midcap में क्यों करेक्शन आ रही है उसके पीछे मैंने रीजन आपको बता दिया। बीएसई ने यहाँ पर सर्कुलर लॉन्च किया है। सेकंड यहाँ पर टेपर से रिलेटेड न्यूज आ रही है दोस्तों, टेपरिंग हो सकती है, यूएस फेड अनाउंस कर सकती है, तो उसके अनाउंसमेंट के बाद हो सकता है MARKET में करेक्शन आए, तो उस, उसके बाद आपको क्या करना है ये मैंने आपको यहाँ पर क्लियर कर दिया। तो I hope दोस्तों इस वीडियो के द्वारा आपको काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिली होगी, आपको कुछ सीखने को मिला होगा और आपको करना क्या है, वहाँ पर आपको डिसीजन क्या लेना है अपना, वो आपको यहाँ पर उसके रिगार्डिंग भी हेल्प हो गई होगी। तो वीडियो दोस्तों पसंद आया तो प्लीज़ दोस्तों लाइक कीजिएगा, एफर्ट को आपके लिए अगर इतना एफर्ट डाल रहे हैं तो आपसे दोस्तों एक लाइक तो हम यहाँ पर एक्सपेक्ट कर ही सकते हैं, तो प्लीज़ एक लाइक करके एनकरेज जरूर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.